आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर हमें बताना है कि फर्न्स की फर्टाइल लीव्स को हम इनमें से क्या नाम दे सकते हैं। सबसे पहले फर्न्स की अगर बात करें तो प्लांट किंगडम में अगर हम इनकी क्लासिफिकेशन देखते हैं तो टेरिडोफाइट्स के ग्रुप में इनको प्लेस किया जाता है, जिसमें फर्न्स के अलावा हॉस्टेल्स जैसे भी कुछ प्लांट ग्रुप्स को हम डालते हैं। अब फर्टाइल लीव्स की यहाँ बात हो रही है तो सबसे पहले हम इनकी लाइफ साइकिल को अगर देखें तो किसी भी प्लांट की लाइफ साइकिल में हमें मालूम है कि दो फेजेस हो सकते हैं, एक स्पोरोफाइट या इसका स्पोरोफिटिक फ़ेज़ और दूसरा गेमीटोफाइट। तो इन दोनों में मेन फ़र्क क्या होता है? स्पोरोफाइट के सेल्स डिप्लॉयड होंगे, जबकि गेमीटोफाइट हमारा हेप्लॉयड होता है और स्पोरोफाइट जैसे हमें इसके नाम से ही पता लग रहा है, स्पोर्स प्रोड्यूस करता है, जबकि गेमीटोफाइट गेमीट्स या सेक्स सेल्स की फॉर्मेशन करेगा। इसके अलावा स्पोरोफाइट जो स्पोर्स बनाएगा, उनके जर्मिनेशन से हमें गेमीटोफाइट मिलेगा, जबकि सेक्स सेल्स या गेमीट्स जब आपस में फ्यूज करेंगे तो हमें जाइगोट मिलेगा, जो आगे जाकर स्पोरोफिटिक प्लांट बॉडी बनाएगा। तो यहाँ पर फर्न्स की पर्टिकुलरली हम बात कर रहे हैं तो इनका जो लाइफ का प्री डोमिनेंट फ़ेज़ होता है इन दोनों फेजेस में से, वो होता है स्पोरोफिटिक फ़ेज़। ये मेन फ़ेज़ है इनकी लाइफ साइकिल का, जबकि गेमीटोफाइट फर्न्स के केस में काफ़ी छोटा सा, या हम कह सकते हैं कि इनकॉन्स्पिक्यूअस होता है। तो यहाँ पर फर्टाइल लीव्स की हम बात कर रहे थे, इनकी स्पोरोफिटिक प्लांट बॉडी पे अगर हम आ जाए तो ये तो हम जानते ही हैं कि यहाँ पर स्पोर्स की फॉर्मेशन होती है, लेकिन स्पोरोफिटिक प्लांट बॉडी पे स्पोर्स की फॉर्मेशन जिन बॉडीज में होती है उन बॉडीज को हम स्पोरेंजिया का नाम देते हैं। इसका सिंगुलर अगर बोले तो स्पोरेंजियम, और इन्हीं स्पोरेंजियम को बेयर करने वाली स्पोरोफिल्स नाम की हमें फर्न्स में लीफ लाइक अपेंडेजेस मिलती हैं। और कुछ फर्न्स में तो हम ये भी देखते हैं कि ये स्पोरोफिल्स कॉम्पैक्ट हो जाते हैं, जो स्पोरेंजियम को ये बेयर कर रहे हैं ये कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर बना लेते हैं, जिसको हम स्ट्रोबिलस कहते हैं। स्ट्रोबिलस यानी कोन। तो यहाँ पर हमने देखा कि फर्न्स में इनके स्पोरेंजियम को यानी स्पोर प्रोड्यूस करने वाली जो बॉडी है उसको बियर करने वाली लीफ लाइक अपेंडेजेस को हम स्पोरोफिल कहते हैं। तो यहाँ पर यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि फर्टाइल मतलब फर्टाइल टर्म हम तब यूज करते हैं जब रिप्रोडक्शन के लिए कोई स्ट्रक्चर केपेबल हो, और यहाँ पर क्योंकि स्पोरेंजिया रिप्रोडक्शन के साथ ही एसोसिएटेड है, स्पोर्स की प्रोडक्शन कर रहे हैं, तो उनको बेयर करने वाले स्पोरोफिल्स को हम फर्न की फर्टाइल लीफ कह सकते हैं।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।